Hello guys, welcome to Divija tutorial classes. मैं RAJNISH आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Divija tutorial classes में। तो दोस्तों आज जो है हम लोग इस टॉपिक पे बात करेंगे कि अब कैसे जो है ना बोर्ड की तैयारी करें, क्योंकि बोर्ड में जो है अब ज़्यादा समय बचा नहीं है, क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि जो एग्ज़ाम है वो हमारा जो है मार्च या अप्रैल में होने वाला है। तो कैसे जो है ना उस बोर्ड की तैयारी करें जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा वो लोग जो है बोर्ड की तैयारी कैसे करें, उसके लिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को थोड़ा सा टिप्स दूंगा कि कैसे जो है हम लोग अपनी तैयारी जो करें ताकि हमारा जो नंबर है कम से कम 80 प्लस तो आ ही जाए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक छोटा सा मोटिवेशनल कि रख हौसला वो मंजिल भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख वो हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। हार कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो आप तमाम दोस्तों को मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं, और जो भी बच्चे इस बोर्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप सभी को मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक रहेगा कि जो भी आप तैयारी कर रहे हैं एकदम दमखम से तैयारी कीजिए, जी जान से तैयारी कीजिए और अब कम से कम अपना जो है ना हंड्रेड परसेंट दीजिए, क्योंकि बोर्ड ऐसा एक चीज़ है जैसे कि जो बच्चे नौवीं से दसवीं में आते हैं, दसवीं के बाद बोर्ड की एग्ज़ाम देते हैं, बोर्ड की जो परीक्षा देते हैं, परीक्षा दे के आगे का जो सपना देखते हैं, क्योंकि यही जो होता है ये निर्धारित करता है कि आगे आपको क्या करना है। बहुत सारे बच्चों ने तो अभी से सपना देख लिया होगा कि मुझे जो है आईआईटी करना है, मुझे नीट में जाना है, मुझे गवर्नमेंट जॉब करना है। तो उन सब चीज़ों के लिए जो ज़रूरी है और एकदम इम्पोर्टेंट है वो है आपका बोर्ड। अब इस बोर्ड में 80% नंबर जो है कैसे लेके आए, ये सारा जो है टिप्स और ट्रिक मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और जो भी पहली बार मेरी इस चैनल पे जुड़ रहे हैं उस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि नौवीं दसवीं के रिगार्डिंग जो भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन आती रहेगी मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो सबसे पहली बात है कि किसी भी आप बोर्ड में है या 10th board में है या 12th board में है, तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि आपका सिलेबस, कि आपका सिलेबस क्या है, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना। ये नहीं कि पूरा बुक उठाया लगा पढ़ने भाई धड़ाधड़ धड़ाधड़, कुछ पता ही नहीं है, बस पढ़ना है भाई, हमें कुछ पता नहीं है आगे कि कौन सा चैप्टर आ रहा है कौन सा चैप्टर नहीं आ रहा है, उससे मतलब नहीं है भाई, पढ़ना है बस मेरे को, बस बस लोगों को दिखाना है कि मैं पढ़ रहा हूँ, लेकिन लोगों को दिखाने वाला काम नहीं करना मेरे दोस्त। आप अपने आप को दिखाइए कि आप कितना पढ़ रहे हैं, आप कितना जो है ना दे रहे हैं अपनी चीज़ों को, आप कितना टाइम दे रहे हैं अपनी स्टडी को। तो सबसे पहले और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है सिलेबस को जानना, कि सबसे पहले आप सिलेबस के बारे में पता कीजिए कि आपके एग्जाम में कौन-कौन से सिलेबस से कौन-कौन से चैप्टर से कितने नंबर के आ रहे हैं, ठीक है। सबसे पहला मेन काम आप लोग ये कर लीजिए। अभी भी दो महीने का टाइम है जो कि बहुत एनफ होता है भाई, दो महीने जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा ना उन लोगों के लिए भी मैं बता रहा हूँ कि दो महीने एनफ है। सबसे पहले अपना जो है सिलेबस खंगार लीजिए कि कौन से चैप्टर से कितना कितना आ रहा है नंबर का, और जिसमें ज़्यादा वेटेज है ना, जिसमें ज़्यादा वेटेज है सबसे पहले उसको कोशिश कीजिए कि कर लें। सपोज डेट कि अगर आपने मैथमेटिक्स लिया और मैथमेटिक्स में आपको पता है कि अलजेब्रा से जो है मुझे 20 नंबर या 25 नंबर के आ रहे हैं, तो सबसे पहले अलजेब्रा को कोशिश कीजिए कि उसको ख़त्म कर दिया जाए। फिर वैसे ही साइंस में उठा लीजिए कि साइंस में मान के चलिए कि मुझे फिजिक्स में लाइट वाले चैप्टर से 8 नंबर का आ रहा है, तो क्यों ना भाई लाइट को ही पहले पढ़ ले। ऐसा ही आपको ना अपना टारगेट एक सेट करना पड़ेगा और आपको सिलेबस और प्लस में टारगेट कि आज जो है मुझे मैथ में ये वाला चैप्टर ख़त्म कर जाना है तो ख़त्म करना पड़ेगा भाई। ये नहीं कि छोड़ो भाई बाद में कर लेंगे, कल से कर लेंगे, परसों से पढ़ लेंगे, तरसों से पढ़ लेंगे, ऐसा नहीं। जब पढ़ना है तो आज से, अभी से और इस वक्त से ही लग जाइए, क्योंकि अभी भी दो महीने हैं। दो महीने में भी चाह के अगर आप तैयारी करोगे ना अच्छे ढंग से तो भी आप एटी प्लस नंबर लेके आ सकते हो। और दूसरी बात सबसे कि पहला बात तो आपने को सिलेबस देखना है, सिलेबस के अकॉर्डिंग अपना टाइम टेबल सेट कर लीजिए और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टाइम टेबल के साथ कैसे आपको पढ़ना है। तो सबसे पहला काम आप लोगों को सिलेबस पता होना चाहिए कि सिलेबस जो है कौन कौन सा आ रहा है, कितने कितने वेटेज का है, वही चैप्टर को पढ़ें सबसे पहले और उसी चीज़ को कवर करने की कोशिश करें। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह होता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ज़रूर करें, जितना हो सके उतना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाएं। सेट जो होता है वो सेट को करें। सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर जितने भी है ना, 10 साल पुराने, 15 साल पुराने, ज़्यादा पुराने मत जाइए, 10 साल तक ही जाइए। 10 साल से जितने भी आए हुए हैं, मैंने क्या बोला कि अगर आपको अलजेब्रा 20 नंबर का आ रहा है ना, तो सबसे पहले आपका काम क्या होगा कि प्रीवियस ईयर में देखना है कि अलजेब्रा से कौन कौन से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आ रहे हैं। ये तो आपको बनाना पड़ेगा। एक दिन सेट कर लीजिए दिमाग कि भाई अलजेब्रा मुझे पूरा प्रीवियस ईयर देख लेना है, प्रीवियस ईयर में कहाँ कहाँ से अलजेब्रा से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसी के हिसाब से कर सकते हैं। जो टॉपर होते हैं वो क्या करते हैं, यही करते हैं ना भाई कि वो अपना माइंड सेट सेट करते हैं, वो पूरे एनालाइज करते हैं, एनालाइज करते हैं चीज़ों को कि भाई कहाँ से किस नंबर से कितने, किस टॉपिक से कितना नंबर का आ रहा है, है ना। इसीलिए तो टॉपर बनते हैं, क्योंकि उनको सब कुछ पता रहता है कि मेरे को इस नंबर, इस वाले टॉपिक से इतने नंबर का आ रहा है, तो क्यों ना पहले मैं उसी चीज़ को करूँ। तो सबसे पहले सिलेबस, दूसरी बात आपको प्रीवियस ईयर, और तीसरी बार कि नो टेंशन, टेंशन नहीं लेनी भाई आपको, कोई भी हेडेक दिमाग में नहीं लेना है, कोई भी टेंशन नहीं लेना आपको कि अब कैसे होगा, मैंने तो कुछ किया नहीं है, ये है, वो कुछ भी सोचना नहीं है। बस आप अपने मन में एक चीज़ दिमाग में सेट कर लीजिए कि मुझे अपना हंड्रेड परसेंट देना है। वो आपको कैसे देना है, टाइम कैसे मैनेज करना है कि किस सब्जेक्ट पे कितना टाइम दे। ये मेरी कल की जो वीडियो आएगी उस वीडियो को आप लोग देखिएगा कि आपको किस सब्जेक्ट पे कितना समय देना है। ये नहीं कि आज पूरा दिन जो है मैथ पढ़ते तो मैथ पढ़ते रह गए और फिजिक्स बेचारा उधर रो रहा होगा कि अरे भाई ये मेरे को भी तो देख ले, है ना। अब ये नहीं कि साइंस लेते जाए और उधर जो एसएसटी है बेचारा गुस्से में बैठ जाए, हाँ मेरे को तो पढ़ा नहीं इसने, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, मैं आपको प्रॉपर टाइम टेबल बताऊंगा कि कैसे टाइम टेबल को मैनेज करना है और कैसे आपको पढ़ना है। तो बोर्ड की तैयारी 80% लाने के लिए सबसे पहले सिलेबस आप लोग देख लीजिए, प्रीवियस ईयर को करिए, मॉडल सेट पेपर को कीजिए और अपने दिमाग से टेंशन की जो बात है टेंशन को हटा दीजिए। और आपको क्या करना है, जो मैंने बताया ये सारा कुछ कीजिए कि सबसे पहले भाई सिलेबस देख लेना है। सिलेबस देखने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करना है और एनसीईआरटी के जो रिवीजन है, रिवीजन के लिए आपने जो बुक वगैरह बनाई होगी, जो नोट्स बनाया होगा, उस नोट्स को भी देख लीजिएगा। मेरे ख्याल तो बहुत सारे बच्चों ने बनाया भी नहीं होगा, लेकिन नोट्स ज़रूरी है। नोट्स जो बनाया होगा उसको रिवीजन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोग इन सब चीज़ों को फॉलो करके आप लोग जो है ना वो नंबर ला सकते हैं। तो तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं और आप जो मैंने जो बोला है उसको एक बार ज़रूर फॉलो कीजिए, सिलेबस पे ध्यान दीजिए कौन-कौन से आपके सिलेबस में आ रहे हैं, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग अपना जो है टाइम टेबल सेट कर लीजिए। टाइम टेबल जो है मैं कल की वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको टाइम टेबल के साथ पढ़ाई करना है। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स दोस्तों।